मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। फ्रेंड्स, अपने इस वीडियो में मैं आप सभी से सिविल सर्विस प्री 2023 के एग्जामिनेशन में जो current affairs के इम्पोर्टेंट टॉपिक हो सकते हैं उनके बारे में कुछ बातें करने जा रहा हूं। बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही ज़रूरी बातें। लेकिन इससे पहले कि मैं टॉपिक्स पर सीधे-सीधे आऊं, मैं समझता हूं कि मुझे कुछ तथ्य स्पष्ट कर देने चाहिए ताकि आपके दिमाग में किसी तरह का कोई भ्रम न रह जाए और पूरी स्पष्टता के साथ आप इसका लाभ ले सकें। पहली बात कि जो मैं आपको टॉपिक्स बताने जा रहा हूं वे सब के सब current affairs के टॉपिक्स हैं। दूसरी बात कि साल भर में जो भी current affairs के अंतर्गत सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण घटनाएं घटित हुई हैं या महत्वपूर्ण खबरें हैं, यह उनका कलेक्शन नहीं है। प्लीज नोट it down कि यह उनका कलेक्शन नहीं है। अगर मैं कलेक्शन आपको प्रोवाइड करता हूं फिर तो उनकी संख्या पता नहीं कितनी हो जाएगी, और फिर मुझे ऐसा भी लगता है कि वो कलेक्शन आपके लिए कितना लाभप्रद होगा, उनमें से आप कितनों को याद रख पाएंगे। बल्कि मुझे तो कभी-कभी लगता है कि अगर कलेक्शन बहुत ज़्यादा हो तो सही उत्तर तक पहुंचने में दिक्कत होने लगती है, भ्रम की स्थिति बन जाती है। इसलिए अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट वो ये है कि जो टॉपिक्स मैं आपको बताने जा रहा हूं वे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, यानी कि इन टॉपिक्स से पूछे जाने की सबसे ज़्यादा संभावनाएं हैं। ये जो संभावनाएं हैं ये दो रूपों में है, नो डाउट। पहला तो यह कि हो सकता है कि सीधे-सीधे प्रश्न पूछ लिए जाएं, यानी कि जो टॉपिक मैं आपको बता रहा हूं उस टॉपिक पर ही सीधे-सीधे प्रश्न पूछ लिया गया है। दूसरा तरीका यह भी होता है कि टॉपिक तो यही है, लेकिन इस टॉपिक पर बेस्ड जो आपके सिलेबस का जो चैप्टर है वहां से प्रश्न पूछ लिया जाए। इसलिए जब मैं टॉपिक्स की बात करूंगा तो आप उन्हें थोड़ा सा विस्तार के साथ देखिएगा, तब आप इसका सही मायने में लाभ ले सकेंगे। ये जो current affairs हैं, सामान्यतः ये देखा गया है कि पिछले एक साल की घटनाओं पर यूपीएससी का जोर रहता है, और जैसे जैसे आप एग्जामिनेशन के निकट पहुंचते चले जाते हैं, मतलब मेरा ये ऑब्जर्वेशन है कि सितंबर अक्टूबर के बाद से जो घटनाएं घटती चली जाती हैं और लगभग लगभग फरवरी या मिड मार्च तक की घटनाएं सबसे ज़्यादा पूछी जाती हैं। तो उसी अपने पिछले 40 साल के अनुभवों के आधार पर आ, मैंने इसे तैयार किया है, पूरी जिम्मेदारी के साथ तैयार किया है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि पिछले कई सालों से हम लोग ये करते आ रहे हैं और इसके बहुत ही उत्साहजनक परिणाम मिले हैं।
मतलब कभी-कभी तो आश्चर्य खुद स्वयं मुझे हो जाता था कि कैसे बिल्कुल ज्यों का त्यों प्रश्न पूछ लिया गया, कैसे इतने सारे प्रश्न पूछ लिए गए। लेकिन होता है, अनुभव की जो पूंजी होती है दोस्तों वो यही होती है। एक बात और कि हो सकता है कि आपके दिमाग में आए कि काश सब्जेक्ट्स पर भी हमें इसी तरह से कुछ Important Topics मिल जाते। तो मुझे बताते हुए आपको खुशी हो रही है कि हम लोगों ने इस पर भी बाकायदे वीडियो बनाए हुए हैं और आप YouTube पर जा कर के हमारे उन वीडियोस को देख सकते हैं। उसके लिए बाकायदे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया जा रहा है, इसे आप ध्यान से देख लें। तो फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा और बातें न करके मुझे लगता है कि सीधे टॉपिक्स पर आ जाना चाहिए। मैं अब टॉपिक्स की बात करूंगा, टॉपिक्स के नाम लूंगा, आप इन्हें ध्यान से सुनें और फिर आप इन पर कैसे काम करेंगे टॉपिक्स पूरे होने के बाद मैं थोड़ी सी चर्चा उस पर भी करूं। दोस्तों, सबसे पहले पॉलिटिकल साइंस पर जो current affairs के बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक्स इमर्ज होते हैं। राष्ट्रपति का चुनाव, अल्पसंख्यक, यौन कर्म अपराध नहीं, भारतीय दंड संहिता की धारा 124 ब्रैकेट में ए, राजद्रोह कानून, उपासना स्थल अधिनियम 1991, भारतीय ध्वज संहिता 2002, उपराष्ट्रपति का चुनाव, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, अनुसूचित जाति जनजाति। यहाँ अनुसूचित जाति जनजाति कहने का मतलब है कि कैसे किसी भी जाति को अनुसूचित जाति या जनजाति की लिस्ट में शामिल किया जाता है, उस प्रक्रिया से है। न्यायाधीशों की बेंच, समान कार्य समान वेतन, अनुच्छेद 239 इन ब्रैकेट ए, आपराधिक प्रक्रिया ब्रैकेट में पहचान ब्रैकेट क्लोज विधेयक 2022, ई डैश एस सी आर परियोजना, अनुच्छेद 162, उच्चतम न्यायालय के कुछ निर्णय, बहुत ही जो महत्वपूर्ण निर्णय उच्चतम न्यायालय ने दिए हैं उन्हें आपको एक बार थोड़ा सा देख लेना चाहिए। नारी को रावण, कुरीविक्कारन एवं बेट कुर्बा जनजातियां, 103वां संविधान संशोधन, अनुच्छेद 324 इन ब्रैकेट 2, विदेशी विश्वविद्यालय और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति। ये पॉलिटिकल साइंस के इंपॉर्टेंट करंट टॉपिक थे। यहाँ मैं एक बात आप लोगों से ज़रूर कहना चाहूँगा कि जब मैं टॉपिक्स पढ़ रहा था तो आपके दिमाग में हो सकता है कि एक सवाल उभरा हो कि सर अनुच्छेद, कई तरह के अनुच्छेद बता रहे हैं तो सभी अनुच्छेद को वो एक स्थान पर बता देते तो ज़्यादा अच्छा था, है ना? ऐसा लगा लगा होगा आपको। जैसे पहले मैं कह रहा हूँ राष्ट्रपति का चुनाव, इसके बाद पाँच छः और बताने के बाद मैं कह रहा हूँ उपराष्ट्रपति का चुनाव, तो आपको लग रहा होगा कि एक ही साथ बता देते कि रा-, राष्ट्रपति का चुनाव फिर उपराष्ट्रपति का चुनाव, तो आपको शायद थोड़ी सी आसानी हो जाती है। मैं यहाँ स्पेशली ये बात बताना चाहूँगा कि मैं टॉपिक्स के बारे में जिस क्रम से आपको बता रहा हूँ, आप उनकी नवीनता को आप उसी रूप में लीजिए। मैंने इसमें जो घटनाएं शामिल की हैं वो पिछले साल के अप्रैल से लेकर इस साल के मार्च तक की घटनाएं हैं। तो जिन्हें मैं पहले बता रहा हूं तो सीधी सी बात है कि वो अप्रैल मई वगैरह की घटनाएं हो सकती हैं, और उसी विषय पर जो मैं बाद में बता रहा हूं यानी कि वो लेटेस्ट घटनाएं हैं अपेक्षाकृत। और मैं आपको बता चुका हूं कि किस तरीके से जो लेटेस्ट घटनाएं होती हैं उनसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। इस रूप में भी आप आ, मेरे इन टॉपिक्स को देखें, राइट। अब मैं नेक्स्ट सब्जेक्ट पर आता हूं और वह है ज्योग्राफी, भूगोल। अनानास का उत्पादन, मखाना, Abu Sefein church, dart, Gogra post, प्रथम सीएनजी टर्मिनल, चक्रवाती तूफान जैसे इयान, हिन्नामनोर, नानमादोल और सितरंग, डाइमोर्फस, दोनेत्स्क, लुहान्स्क, जेपोरिजिया और खेरसान, ये चार नगर हैं आप कह लीजिए, इनके बारे में देख लीजिएगा। ये चारों एक ही से संबंधित है, इसीलिए मैंने इन चारों को एक ही साथ आपके सामने रखा है। डीएमएच इलेवन, विश्व स्वास्थ्य संगठन का वैश्विक केंद्र, निकल का सबसे बड़ा उत्पादक राष्ट्र, पर्वतमाला योजना, सम्मेद शिखर, ब्राजील, सीरिया, न्यूजीलैंड, इनके लोकेशंस और इन देशों में लेटेस्ट कुछ समस्याएं आई थी, आप उन्हें थोड़ा सा देख लीजिएगा। पिछले साल इस तरह के कुछ प्रश्न पूछ लिए गए थे, इसीलिए मैंने इन्हें शामिल किया है। पूसा, हिमोड़, जोशीमठ, बेलगाम, सुमेरु पर्वत, सलाल हिमाना क्षेत्र, श्री अन्न और भारतीय कद्दन अनुसंधान संस्थान। ये भूगोल के इंपॉर्टेंट current topics थे। अब मैं तीसरे विषय पर आता हूं, जिसमें आप इकोनॉमिक्स को भी पाएंगे और इकोनॉमी को भी पाएंगे। इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज, चतुर्थ औद्योगिक क्रांति, प्राथमिक कृषि ऋण समिति, कृषि जनगणना, गति शक्ति विश्वविद्यालय, वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो, रैंकिंग, जो अलग-अलग तरह के इकोनॉमी के फील्ड में रैंकिंग आते हैं, ईज ऑफ डूइंग रैंकिंग, इस तरह के जो आते हैं, इन्हें आप थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा। तो मैंने उसे डिटेल्स में नहीं लिया क्योंकि ये हर साल रैंकिंग्स आती रहती हैं और सामान्यतः देखा गया है कि एक आध रैंकिंग के बारे में पूछ ही लिया जाता है, तो किसी पर्टिकुलर रैंकिंग को शामिल कर पाना बहुत मुश्किल होता है, तो इसीलिए मैंने यहाँ रैंकिंग शब्द का इस्तेमाल किया है। रुपए में विदेशी व्यापार, व्यापारिक साझेदार, अमृत सरोवर मिशन, व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता, मुद्रा स्फीति, आशा, यहाँ आशा कार्यकर्ता से मेरा संबंध है, संपूर्णा योजना, वैश्विक लैंगिक असमानता सूचकांक, फॉक्सकॉन, देश के गरीब राज्य, इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड रिसीट, शिशु मृत्यु दर, वैश्विक भूख सूचकांक 2022, जिसे आप ग्लोबल हंगर इंडेक्स कहते हैं, डिजिटल रूपी, वाइब्रेंट विलेज योजना और मध्य वर्ग का बजट। नेक्स्ट सब्जेक्ट है इंटरनेशनल रिलेशन। पिछले कुछ सालों से यह देखने में आ रहा है कि इंटरनेशनल रिलेशंस से पूछे जाने वाले प्रश्नों की संख्या में थोड़ी सी वृद्धि हुई है। उसी को आधार मानते हुए फिर मैंने इंटरनेशनल रिलेशन से कुछ अपेक्षाकृत ज़्यादा टॉपिक्स सेलेक्ट किए हैं, लेकिन कठिन बिल्कुल भी नहीं है और इनमें से बहुतों के बारे में आप पहले से ही जानते होंगे। राष्ट्रमंडल देश, I two U two, CAATSA C double A T S A, Nordic राष्ट्र, नाटो, इसे नेटो भी कहते हैं, N A T O, Taiwan, glasnost एवं पेरेस्त्रोइका, युआन वांग फाइव, अंटार्कटिक संधि, अमहारा जनजाति, हिंद प्रशांत आर्थिक फ्रेमवर्क, विश्व व्यापार संगठन, इटली, इजराइल, न्यूजीलैंड और डेनमार्क के राष्ट्र प्रमुख कौन हैं और इससे ठीक अगर बदलाव हुए हैं तो इससे ठीक पहले कौन थे। कुशियारा नदी जल बंटवारा विवाद, एल सिक्सटी नाइन, शंघाई सहयोग संगठन, सिंधु जल समझौता, आसियान का नया सदस्य, वासेनार व्यवस्था, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता, भारत ऑस्ट्रेलिया मुक्त व्यापार समझौता, इनोवेशन ब्रिज समझौता और ऑपरेशन दोस्त। नेक्स्ट सब्जेक्ट है फ्रेंड्स आर्ट एंड कल्चर से। संगाई उत्सव, सांस्कृतिक एवं पर्यटन राजधानी वाराणसी, काशी विश्वनाथ मंदिर, शिव कुमार शर्मा, सलमान रुश्दी, करते परवन, मूक नायक पत्रिका, गंदन मठ, अभंग, the crown, Advaita Darshan, Schindler's list, Losar उत्सव, हॉर्नबिल उत्सव और आर्य समाज। नेक्स्ट सब्जेक्ट है साइंस, विज्ञान। नैनो यूरिया, rare earths, Milgromian dynamics, Artemis one, भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन एवं प्राधिकरण केंद्र, सूर्य नूतन, स्टील स्लैग मार्ग, डब्ल्यू बोसॉन कण, फोर्टिफाइड राइस यानी चावल, चैट जीपीटी, सर्वाधिक मजबूत धातु, brain computer interface, sky UTM प्रणाली और निसार एन I S A R. अगला सब्जेक्ट है पर्यावरण, एनवायरनमेंट। कूनो राष्ट्रीय उद्यान, लाइफ मिशन या इसे मिशन लाइफ भी आप कह सकते हैं, जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप, वन्य जीव संरक्षण संशोधन विधेयक 2022, COP 15, mangrove alliance for climate change. Next है स्पोर्ट्स। बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल, थॉमस कप चैंपियनशिप और भारतीय फुटबॉल महासंघ। पुरस्कार के अंतर्गत दो पुरस्कार मैंने रखे हैं, बुकर पुरस्कार और नोबेल पुरस्कार। नोबेल पुरस्कार के अंतर्गत इकोनॉमिक्स का पुरस्कार जिन्हें मिला है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, लेकिन फिर भी इस बार के जो पुरस्कार मिले हैं वो कहीं ना कहीं एक आप कह सकते हैं कि जनरल साइंस से जुड़े हुए हैं, जीवन से जुड़े हुए हैं, इसलिए बेहतर होगा कि इस बार जो नोबेल पुरस्कार दिए गए हैं विभिन्न क्षेत्रों में सभी को आप थोड़ा सा देख लें कि किन्हें दिए गए हैं, वे किस देश के थे और किस विषय के लिए, यानी कि किस काम के लिए दिए गए हैं। विषय तो आप समझ ही जाएंगे, लेकिन उन्होंने क्या काम किया, उसका क्या इम्पैक्ट होना है। इसके बाद लास्ट है फ्रेंड्स अन्य अदर्स के तहत मैंने कुछ शामिल किए हैं टॉपिक। तेजस, प्रचंड, शौर्य दिवस, हेलिना, आईएनएस वागसीर, स्पोर्ट्स वॉशिंग शब्द, स्पोर्ट्स वॉशिंग शब्द, लाचित वोड फूकन और विक्रम एस। जितने टॉपिक्स मैंने अभी आपको बताए हैं इनकी संख्या लगभग लगभग 140 के आसपास है। देखिए, इसमें कुछ टॉपिक्स तो ऐसे हैं जो बहुत ही संक्षिप्त इन्फॉर्मेशन की मांग करते हैं और कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो थोड़े से डिटेल्स की मांग करते हैं, तो उसमें उन्हें आप थोड़ा सा डिटेल में जाकर देख लेंगे। यहाँ मैं आपको कुछ और इन्फॉर्मेशंस देना चाहूँगा कि अभी जो आपको टॉपिक्स बताए गए हैं, यदि आप इनकी कंप्लीट लिस्ट चाहते हैं तो वह बाकायदे हमारे AFEIAS dot com पर अवेलेबल है, आप वहाँ से ले सकते हैं। जो दूसरी बात है वो ये कि जो टॉपिक्स मैंने आपको बताए हैं, इन टॉपिक्स को आधार बनाकर मैंने लगभग 150 क्वेश्चंस तैयार किए हैं जो ऑब्जेक्टिव टाइप के हैं। यदि आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के भी उन क्वेश्चंस की ज़रूरत हो तो वो भी आप बाकायदे हमारे AFEIAS dot com पर जाकर के देख सकते हैं, आप ले सकते हैं। यहाँ मैं एक बात ज़रूर ये बताना चाहूँगा कि जो मैंने क्वेश्चंस तैयार किए हैं वो सिविल सर्विस एग्जामिनेशन में जिस पैटर्न पर पूछे जाते हैं, पैटर्न तो वही है लेकिन उसका जो लेवल है वो थोड़ा सा कम है, ऐसा आपको पढ़ने पर लग सकता है और ऐसा मैंने जानबूझकर किया है। कठिन तो कितना भी बनाया जा सकता है, मैंने ऐसा इसलिए किया है ताकि आपकी तैयारी भी हो सके। यानी कि एक पर्टिकुलर टॉपिक है और उस टॉपिक पर अगर मैंने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन तैयार किया है तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखा है कि एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए उस टॉपिक से रिलेटेड वो कम से कम आपको यहाँ मिल जाए। तो यानी वो पैटर्न के साथ साथ आपकी प्रिपरेशन भी कराने की दृष्टि से तैयार किए गए हैं। तो इस दृष्टि से आप उन्हें पढ़ें और उनका मूल्यांकन भी करें। फ्रेंड्स, एक बात और, और वो ये कि जो AFEIAS है वो खासकर current affairs पर तैयारी कराने के लिए अपने स्टूडेंट्स को कई कई तरीके से काम कर रहा है। मैं उनके बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा। मंडे टू फ्राइडे एक हम डेली ऑडियो लेक्चर प्रोवाइड करते हैं जो मेरे द्वारा ही तैयार किया जाता है और ये लगभग 12 से 14 मिनट का होता है। इसमें जो उससे ठीक एक दिन पहले की जो खबरें होती हैं, चाहे वो अखबारों की खबरें हों या चैनल्स की, न्यूज़ चैनल्स की खबरें हों, रेडियो की खबरें हों, उनमें जो इम्पोर्टेंट जो टॉपिक हो सकते हैं, जो खबरें हो सकती हैं, वो बताया जाता है। और जो Important Topics होते हैं, एक मुख्य विषय का चुनाव करके उसके बारे में डिटेल में आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपके अंदर एक एनालिटिकल पावर डेवलप हो सके और इसके बहुत ही अच्छे परिणाम देखने में आए हैं।
दूसरा ये कि हम बाकायदे हम लोग न्यूज़पेपर्स की कुछ क्लिपिंग्स आप सबको प्रोवाइड करते हैं, जो नेशनल लेवल के नौ अखबार हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों के, उनके क्लिपिंग्स। और क्लिपिंग्स में हम दो चीज़ें शामिल करते हैं, एडिटोरियल कमेंट्स और एडिटोरियल आर्टिकल्स, लेकिन सभी नहीं। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है कि वे क्लिपिंग्स सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन के लिए महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकें। ठीक इसी तरह से हम लोग योजना और कुरुक्षेत्र, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होते हैं वीकली प्रोवाइड करते हैं, यानी कि हर महीने आपको योजना से चार आर्टिकल्स और कुरुक्षेत्र से चार आर्टिकल्स पढ़ने को हम लोग देते हैं। और सीधी सी बात है कि पूरे भी दिए जा सकते हैं, लेकिन नहीं, हम लोगों का ध्यान विशेष रूप से हमारा जो प्रिंसिपल है वो ये है कि हमें आपको इन्फॉर्मेशन से लादना नहीं है, जो बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं उनसे अवगत कराना है और अवेलेबल भी कराना है। दोस्तों, इसके साथ ही चूँकि अंग्रेजी के अखबारों में कभी-कभी बहुत अच्छे आर्टिकल्स आते हैं, अच्छे-अच्छे एडिटोरियल कमेंट्स भी होते हैं, हिंदी के स्टूडेंट के लिए वो बहुत परेशानी की बात हो जाती है, तो जो हमें बहुत महत्वपूर्ण लगते हैं और ऐसा लगता है कि इसकी भरपाई हिंदी के अखबारों में नहीं हो सकती, तो हम लोग चाहे वो इंग्लिश का आर्टिकल हो या इंग्लिश का एडिटोरियल कमेंट हो, उसको हिंदी में आपको प्रोवाइड करते हैं। वो अनुवाद नहीं होता। हिंदी में प्रोवाइड करते समय भी इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है कि इसमें कौन-कौन सी बातें आपके लिए उपयोगी हो सकती हैं। इस रूप में हम हिंदी में वे आर्टिकल्स और एडिटोरियल कमेंट्स आपको प्रोवाइड करते हैं। आ, साथ ही साथ बाकायदे हम लोग वीकली प्रैक्टिस एक क्वेश्चन देते हैं जो मेन एग्जामिनेशन को ध्यान में रखकर दिया जाता है। सप्ताह में एक क्वेश्चन, ताकि आप उस पर प्रैक्टिस कर सकें। और आपको जानकर खुशी होगी कि जो क्वेश्चंस दिए जाते हैं उनमें से बहुत से क्वेश्चंस मेंस में पूछे जाते हैं। मैं क्वेश्चंस तो नहीं कहूँगा, लेकिन उन टॉपिक्स से क्वेश्चंस आते हैं। आखिरी में एक बात और कि हम लोग डेली पांच ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन प्रोवाइड करते हैं जो बिल्कुल current affairs से जुड़े होते हैं, उसी समय के आसपास के current affairs से जुड़े होते हैं। आ, उनका लेवल थोड़ा सा हम लोगों ने अच्छा रखा, यूपीएससी के आसपास रखा हुआ है, जानबूझ करके रखा हुआ है। इसका पर्पज़ यही है कि कुछ तो आप तथ्यों को जान जाएं और साथ ही साथ डेली कम से कम जो क्वेश्चंस का जो फ्रेम है, उसकी जो बनावट है, उसकी जो जटिलताएं हैं, उसकी जो भाषा है, वो भी धीरे धीरे आपके अंदर रचने बसने लगे। इस बात का हमने विशेष रूप से ध्यान रखा है। अभी मैंने आपको जितनी बातें बताई हैं, आप चाहें तो हमारा बिल्कुल AFEIAS ऐप है, आप उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और ये जो सारी सर्विसेज हैं याद रखिए ये बिल्कुल फ्री हैं। आप इनका फ़ायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, अब अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, अपने लोगों के साथ इसे शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी आप कर सकते हैं, ताकि जब भी हम आपके लिए उपयोगी इस तरह के वीडियो बनाएं आपको उनकी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, अब इसी के साथ ही मैं आप सभी को एकेडमी की अपनी पूरी टीम की ओर से और अपनी ओर से परीक्षा में सफलता की शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं कि आप अपने प्रयास में सफल हों और जब आपके सफलता की सूचना हम लोगों को मिलेगी तो हम लोगों को भी एक प्रसन्नता का अवसर मिल सकेगा। अब अपनी बात मैं समाप्त करता हूं। नमस्कार।